गर्मियाँ स्टार्ट होते ही कुछ ठंडा पीने की इच्छा होती है। आज मैं आपके साथ ऐसी रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो गर्मियों में ठंडक भी देगी और हेल्दी भी है। इसके लिए मैंने 2 कैरी ली है, इसे बड़े-बड़े टुकड़ों में मैंने काट लिया है। फ्राई पैन में कैरी के टुकड़ों को डालकर 1 गिलास पानी डालकर कैरी को ढक के 5 से 7 मिनट तक स्टीम कर लेंगे। उसके बाद ये देखिए, इस तरीके से इसका छिलका और पल्प आसानी से निकल जाएगा। मैंने स्टीम की हुई कैरी का पल्प निकाल लिया है। पल्प को मिक्सर ग्राइंडर में डालकर आधा कप शक्कर ली है मैंने। आप मीठा ज़्यादा पसंद करते हो तो शक्कर थोड़ी बढ़ा दीजिए। आधा चम्मच काला नमक लिया है, आधा चम्मच काली मिर्च ली है, आधा चम्मच नमक, थोड़ी सी लाल मिर्च भी मैंने डाली है। यदि आप लाल मिर्च को स्किप करना चाहते हैं तो स्किप कर दीजिए, आप नहीं पसंद करते हो लाल मिर्च तो। आधा चम्मच जीरा पाउडर डालकर इसे पीस लेंगे। आप इसे फ्रिज में भी स्टोर करके रख सकते हो। जब भी पन्ना पीने की इच्छा हो बस थोड़ी सी बर्फ़ डाली और 2 चम्मच पल्प और पानी डालकर अच्छे से मिक्स कर लिया। बस रेडी है आम पन्ना। इस गर्मियों में आप मेरी रेसिपी से आम पन्ना बनाकर देखिए, आपको ज़रूर पसंद आएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ।